हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल Vivek Rana stocks पर दिल से। अगर आप चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल को दबाना ना भूलना ताकि हमारे सभी के सभी नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ सबसे पहले। तो दोस्तों बात करूंगा एक ऐसे स्टॉक की दो जिसमें मिलेगा दो रुपये का Dividend. या दोस्तों बात करूंगा दो रुपये का Dividend मिलने वाला है इस बैंकिंग स्टॉक में। डेफिनेटली दोस्तों आप स्टॉक को रडार में रख सकते हो। कंपनी का जो प्रॉफिट है काफ़ी शानदार है, क्यू फोर के रिजल्ट आउट हुए, काफ़ी शानदार कंपनी ने आउट परफॉर्म रिजल्ट्स दिए हैं। ऑलमोस्ट प्रॉफिट जो है जंप हुआ, राइज हुआ है ऑलमोस्ट दो सौ साठ परसेंट के आसपास। और कंपनी ने दो साल के बाद ये जो Dividend है ऐलान किया है दो रुपये का। दो हज़ार उन्नीस में फर्स्ट इन्होंने Dividend दिया था, मतलब दो हज़ार उन्नीस में, और दो हज़ार बीस में इन्होंने कुछ नहीं दिया आपको, लेकिन दो हज़ार इक्कीस में एक कंपनी आपको काफ़ी अच्छा Dividend दे रही है दो रुपये का। तो डेफिनेटली स्टॉक का बढ़ा रख सकती हो। अब Dividend की जो डेट है बहुत जल्द अनाउंस हो जाएगी, लेकिन मैं किस स्टॉक की बात कर रहा हूँ लेके चलता हूँ सीधा इसकी न्यूज़ की तरफ और शेयर करूँगा स्टॉक का चार्ट व्यू कि हमारे स्टॉक में टारगेट क्या रहने चाहिए और हमें किस प्राइस में अगर आप एंट्री कर रहे हो तो हमारा स्टॉप लॉस क्या होना चाहिए। और जिस स्टॉक की मैं बात कर रहा हूँ काफ़ी प्राइवेट बैंक, प्राइवेट बैंक का स्टॉक है और काफ़ी बेहतरीन स्टॉक है। लॉन्ग टर्म में आपको काफ़ी अच्छी रिटर्न देके जा सकता है। मेरे खुद के टारगेट्स में काफ़ी बड़े निकल के आते हैं। तो डेफिनेटली वीडियो को अंत तक देख लेना और अगर पसंद आएगा तो लाइक कर देना और शेयर कर देना फेसबुक, ट्विटर, Telegram जहाँ आप कर सकते हो, ठीक है। कमेंट करो जो भी आपके कमेंट है और देखते हैं फिर, है ना। तो दोस्तों आप देख सकते हो स्क्रीन में आपको देखने को मिल सकता है जिस स्टॉक की मैं बात कर रहा हूँ उसका नाम है Icici Bank share, right. और काफ़ी बेहतरीन स्टॉक है, काफ़ी बेहतरीन प्राइवेट सेक्टर का बैंक है। अगर बात करता हूँ कंपनी के क्यू फोर रिजल्ट्स की, तो आप देख सकते हो स्क्रीन में देख सकते हो कंपनी की जो प्रॉफिट है दो सौ इकसठ परसेंट के आस-, के आसपास जंप आया है। ऑलमोस्ट जो प्रॉफिट है four four zero three crore के आसपास का आया है। और कंपनी का जो एन पी ए है वो उसमें भी आप बोल सकते हो एक डिक्लाइन देखने को मिला है। तो मतलब ओवरऑल स्टोरी कंपनी की काफ़ी बेहतरीन है। और कंपनी का जो बात कर रहा हूँ, कंपनी बहुत जल्द आपको दो रुपये का पर शेयर Dividend दे सकती है आफ्टर इतने शानदार रिजल्ट आने के बाद, ठीक है। तो दोस्तों डेफिनेटली आप स्टॉक रडार में रख सकती हो। अगर बात करता हूँ स्टॉक की ओवरऑल स्टोरी की, ये स्टॉक हमें कैसा लग रहा है उसके लिए लेके चलता हूँ स्टॉक के चार्ट में और कंपनी के एक बार आपको प्रॉफिट दिखा दूंगा ईयर और ईयर बेसिस में, ठीक है, कि ईयरली बेसिस में कंपनी कैसा काम कर रही है। बाकी इसके अंदर तो सिंपल यही लिखा है कंपनी का जो एन पी ए वो कम हुआ है, कंपनी के प्रॉफिट काफ़ी शानदार है जैसे आपको दिखा है टाइटल में जो लिखा हुआ है। और कंपनी का जो Dividend है दो रुपये पर शेयर ये Dividend अलाउ करने वाली है। पर हाँ अभी जो डेट है उसकी अनाउंसमेंट नहीं करी है, बहुत जल्द उसकी डेट की अनाउंसमेंट हो जाएगी। लेकिन अगर आप चाहो तो उसको करंट मार्केट प्राइस में बाय करके चल सकते हो, क्योंकि मुझे लगता है पर्सनली कल मंडे को ये स्टॉक गैप अप भी खुल सकता है। अगर गैप अप नहीं खुलता है, गैप डाउन भी खुलता है, तो आप डेफिनेट स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करके भूल सकते हो, क्योंकि ये स्टॉक एक लॉन्ग टर्म बेट बन सकता है। लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो काफ़ी बेहतरीन स्टॉक ही है, राइट। अगर आपको कोई आप बोल सकते हो, अगर आपको इसमें शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग करनी है या स्विंग ट्रेडिंग करनी है तो डेफिनेटली आप एक स्टॉप लॉस मेंटेन कर लेना जो अभी आपको मैं शेयर करूँगा।
देख सकते हो स्क्रीन में मैंने Icici Bank का चार्ट खोला हुआ है और आपको देखने को मिल सकता है स्टॉक ने काफ़ी अच्छी करेक्शन दी है ऊपर के लेवल से। मतलब आपको बोल सकते हो कि स्टॉक काफ़ी अच्छी करेक्ट हो चुका है पहले ही। छः सौ सत्तर रुपये का हाई लगाया स्टॉक ने और स्टॉक अभी पाँच सौ पचास रुपये के आसपास ट्रेड करना, मतलब काफ़ी अच्छी करेक्शन मिल चुकी है। मतलब ये है कि कंपनी के प्रॉफिट अच्छे आए और साथ में कंपनी ने अच्छा खासा करेक्शन भी दिया है। स्टॉक अभी एक चैनल में ट्रेड कर रहा है। डेफिनेटली इसका एक सपोर्ट एरिया है स्टॉक का, दोस्तों आप देख सकते हो ये सपोर्ट एरिया स्टॉक का, सपोर्ट एरिया के आसपास सपोर्ट लेके ऊपर जाने का प्रयास करेगा। तो हमारे जो फर्दर टारगेट स्टॉक में निकल के आते हैं छः सौ अस्सी रुपये के निकल के आते हैं। अगर बात करो दोस्तों स्टॉक मुझे लॉन्ग टर्म के लिए क्यों पसंद आ रहा है, तो सब देख सकते हो स्क्रीन में स्टॉक ने दो हज़ार बीस में एक हाई बनाया था और जैसे आपको पता है कोविड आने के बाद स्टॉक नीचे गिर गया और ये एक बना रहा है, एक तरह का you pattern बना रहा है, राइट, जिसको मैं ढूंढता हूँ लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग के लिए। देख सकते हो दोस्तों ये एक तरह का you pattern बना रहा है, ठीक है। तो डेफिनेटली दोस्तों आप स्टॉक को इसी प्राइस में बाय करके चल सकते हो। ये जो प्राइस दिख रहा है आपको, ठीक है, ये जो प्राइस है काफ़ी अच्छा प्राइस है। तो ये स्टॉक यहाँ पर आप बाय करके चल सकते हो पाँच सौ सत्तर रुपये के आसपास। और अगर आपको स्टॉप लॉस लगाना है तो पाँच सौ तीन रुपये का हमारा शॉर्ट टर्म स्टॉप लॉस रहेगा। अगर आपको लॉन्ग टर्म स्टॉप लॉस भी लगाना है तो यही हमारा स्टॉप लॉस रहेगा क्लोजिंग बेसिस में। चाहे दोस्तों पाँच सौ रुपये के नीचे का हमारा लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म स्टॉप लॉस रहेगा स्टॉक में। जो मेरे टारगेट निकल के आते हैं स्टॉक में, हमारा जो पहला टारगेट है ये रजिस्टेंस एरिया जो सात सौ रुपये या सात छः सौ अस्सी रुपये का हमारा फर्स्ट टारगेट है। और जो हमारा फाइनल टारगेट स्टॉक में वो निकल के आता है, एक सेकेंड इसमें है स्क्रीन में, जी हाँ दोस्तों देख सकते हो नौ सौ छत्तीस रुपये का, नौ सौ छत्तीस रुपये का हमारा स्टॉक में फाइनल टारगेट रहेगा। मतलब आप बोल सकते हो काफ़ी अच्छी रिटर्न हमें स्टॉक देके जा सकता है, ऑलमोस्ट अस्सी से नब्बे परसेंट की रिटर्न हमें ये स्टॉक दिखा सकता है दो या तीन सालों के अंदर। तो डेफिनेटली स्टॉक का बढ़ा रख सकते हो, लेकिन आपको स्टॉप लॉस लगाना पड़ेगा जो मैंने आपको बतलाया। तो मतलब काफ़ी बेहतरीन रिस्क रिवॉर्ड है, एक रुपये का लॉस और दस रुपये का हमारा रिवॉर्ड है स्टॉक में, ठीक है भाई। दोस्तों कंपनी की ओवरऑल स्टोरी मतलब ओवरऑल परफॉर्मेंस दिखाने से पहले मैं आपको दिखाता हूँ कंपनी का बारे में कि कंपनी का कामकाज कैसे हुआ। परसों जब मार्केट ओपन थी तो देख सकते हो कंपनी का जो प्राइस चल रहा है पाँच सौ सड़सठ रुपये के आसपास चल रहा है, दो रुपये स्टॉक डाउन था। और अगर बात करते हैं ओवरऑल स्टोरी की बात, मतलब कैसा इसमें कामकाज हुआ था, साढ़े तीन crore quantity, three point three crore quantity trade हुई थी, उसमें से one point eight crore, one point eight crore का माल लोग घर लेके गए थे। काफ़ी बड़ा नंबर निकल के आता है, थर्टी टू परसेंट के आसपास का डिलीवरी परसेंटेज ये निकल के आता है। तो बत्तीस परसेंट का डिलीवरी आप बोल सकते हो माल लोग घर लेके गए स्टॉक में। तो क्या कंटिन्यू दोस्तों इसमें जो डिलीवरी परसेंटेज है स्टॉक लगातार बढ़ने में लगा है और आप बोल सकते हो कि डेफिनेटली इसमें एक बड़ी मूव आने की के लिए ये तैयार है। जैसे इसके स्टॉक प्रॉफिट में जंप आया है, डेफिनेटली ये स्टॉक रॉकेट होने के लिए तैयार है और अच्छे प्राइस में मिल रहा है, अच्छे वैल्यूएशन में आपको मिल रहा है। अगर बात करता हूँ Dividend की, तो जैसे मैंने आपको बताया ये stock best stock to buy now बन सकता है, जो आपको एक Dividend प्ले कर सकता है नेक्स्ट एक या दो महीने के लिए। तो एक दो महीने के लिए स्टॉक को आप डेफिनेटली होल्ड कर सकते हो छः सौ अस्सी रुपये के टारगेट के लिए, और आपको Dividend भी खाने को मिल सकता है दो रुपये पर शेयर का। तो डेफिनेटली दोस्तों दो रुपये पर शेयर बहुत बड़ी बात होती है। अगर आप सौ क्वान्टिटी बाय करते हो तो आपको दो सौ रुपये फ्री मिल जाएगा। तो डेफिनेटली दोस्तों आप स्टॉक को डाले रख सकते हो।
देख सकते हो मैंने कंपनी का ओवरऑल स्टोरी खोल रखी है। एक बार बात करते हैं कंपनी की कैसा आ, काम कर काज है, ठीक है, फंडामेंटल कैसे है। तो तीन लाख चौरानवे हज़ार कंपनी का मार्केट कैप है, ठीक है। अभी प्राइस चल रहा है पाँच सौ सत्तर रुपये के आसपास, छः सौ अस्सी और छः सौ उनहत्तर रुपये का ऑल टाइम हाई है, फिफ्टी टू वीक हाई आप बोल सकते हो। और कंपनी dividend yield, कंपनी ने जैसा आपको बताया, कंपनी ने 2020 में एक रुपये का Dividend नहीं दिया था, तो इसलिए यहाँ पर dividend yield आपको जीरो दिखा रहा है। और आर ओ सी आपका ठीक ठाक है सिक्स परसेंट के आसपास, और रिटर्न इक्विटी तो दोस्तों बेहतरीन है पंद्रह परसेंट के आसपास। अगर बात करते हैं कंपनी में और क्या बढ़िया है, तो यहाँ तो कुछ भी नहीं है, ये भी छोड़ो। कंपनी के एक बार प्रॉफिट देखते हैं। देखिए दोस्तों मार्च क्वार्टर के यहाँ पर अपडेट हो चुके हैं। तो मार्च क्वार्टर में जो रेवेन्यू थी बाईस हज़ार तीन सौ की रेवेन्यू जनरेट हुई है कंपनी की तरफ से, और कंपनी के एक्सपेंस काफ़ी लो है, मात्र नौ हज़ार नौ सौ करोड़ के आसपास, ठीक है। अगर बात, सॉरी, ये इंटरेस्ट है, ये इंटरेस्ट है, कंपनी के एक्सपेंस काफ़ी ज़्यादा थे यार, ठीक है। अगर दोस्तों बात करता हूँ नेट प्रॉफिट की, दोस्तों आप देख सकते हो स्क्रीन में कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है चार हज़ार आठ सौ छियासी करोड़ के आसपास का कंपनी ने प्रॉफिट किया, लेकिन ये इसके कंपैरिजन में कम है, ठीक है, लास्ट क्वार्टर के। लेकिन तो दोस्तों अगर आप कंपेयर करते हो इसके इधर से, तो डेफिनेटली ये जो प्रॉफिट है काफ़ी बड़े हैं, ठीक है। हमेशा इससे कंपेयर किया जाता है, लेकिन दोस्तों मेरा मानना है अगर आप इससे कंपेयर कर रहे हो तो आप इससे भी कंपेयर करो, इसके कंपेरिजन में ये जो प्रॉफिट है काफ़ी कम है, ठीक है। तो देख, देख सकते हो जो अर्निंग पर शेयर है वो भी कम हो चुका है, क्योंकि कंपनी के प्रॉफिट क्वार्टरली बेसिस में कम आया लास्ट क्वार्टर कंपैरिजन में। लेकिन हमेशा पता नहीं क्यों ये लोग हमेशा इसमें कंपैरिजन करते हैं, ठीक है। चलो ठीक है, वो भी ठीक है, अच्छी बात है। अगर बात करते हैं इसके हर साल के प्रॉफिट के, तो आप देखते हो दोस्तों कंपनी के मैंने हर साल के प्रॉफिट खोल रखे हैं, आपको स्क्रीन में देखने को मिल सकता है मार्च दो हज़ार दस से लेके मार्च दो हज़ार इक्कीस तक। पहले मार्च दो हज़ार दस में कंपनी का जो रेवेन्यू था मात्र तीस हज़ार करोड़ के आसपास का रेवेन्यू था, ठीक है। और आज की डेट में वो रेवेन्यू ऑलमोस्ट तीन गुना हो चुका है, एट्टी नाइन थाउजेंड करोड़ के आसपास का कंपनी को रेवेन्यू जनरेट हुआ है एफ आई ट्वेंटी में और F I twenty, F I twenty one में, और एफ आई ट्वेंटी में चौरासी हज़ार करोड़ के आसपास का। अगर बात करता हूँ कंपनी का प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट का, दोस्तों आप देख सकते हो कंपनी को एफ आई ट्वेंटी वन में मतलब करंटली अट्ठारह हज़ार करोड़ का प्रॉफिट हो चुका है, और एफ आई ट्वेंटी में मात्र, मात्र नौ हज़ार पाँच सौ छियासठ करोड़ का प्रॉफिट था, उससे पहले चार हज़ार दो सौ चौवन करोड़ का प्रॉफिट कंपनी ने दिखाया था। तो आप देख सकते हो लगातार कंपनी के जो प्रॉफिट लगातार तीन सालों में बढ़ रहे हैं। डेफिनेटली दोस्तों एक साइन हो सकता है कि स्टॉक एक ब्रेकआउट के ऊपर ट्रेड कर रहा है, और ये स्टॉक जब भी अपना लास्ट स्विंग जो हाई है तोड़ेगा, ये स्टॉक पागल हो जाएगा, रॉकेट हो जाएगा। और जैसे मैंने आपको बताया नौ सौ रुपये टारगेट आराम से मुझे लगता है इसी साल, ठीक है, इसी साल के अंत में और 2022 के बिगिनिंग में आपको देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि इसके स्टॉक के जो फंडामेंटल है वो हमें बहुत क्लियर बोल रहे हैं, राइट। अगर बात करता हूँ कंपनी का रिजर्व का, दोस्तों देखते हो कंपनी के पास काफ़ी अच्छा रिजर्व है और कंपनी का डेट भी ठीक ठाक है, काम ही उसका ऐसा तो डेट तो हो गई। अगर बात करते हैं दोस्तों कैश फ्लो की, तो दोस्तों कंपनी के पास चालीस हज़ार से भी ऊपर का कैश, कैश फ्लो मेंटेन है, काफ़ी बढ़िया बात है। और अगर बात करते हैं किस किस का पैसा लगा, दोस्तों आप देख सकते हो प्रमोटर्स की होल्डिंग थोड़ी सी इंक्रीज़ हुई है, राइट। देख सकते हो फोर्टी फाइव परसेंट के आसपास होल्डिंग थी सितंबर दो हज़ार बीस में, अब जाके forty seven point eight one हो चुकी है। और दोस्तों देख सकते हो डी I का पैसा हमारे इंडियन का पैसा बहुत ज़्यादा लगा है, फोर्टी टू परसेंट के आसपास, काफ़ी बड़े मात्रा में लगा है और गवर्नमेंट का पैसा भी लगा है। और दोस्तों माफ़ी चाहूँगा, ये इसके प्रमोटर्स नहीं, इसके एफ I I है, ठीक है। F I I D I I का पैसा भर भर के स्टॉक में लगा है। ऑलमोस्ट आप बोल सकते हो नाइन्टी, ऑलमोस्ट एट्टी सेवन परसेंट के आसपास का जो पैसा है वो मात्र एफ I I और डी I का पैसा लगा है। तो डेफिनेटली स्टॉक में रडार में रख सकते हो भाई। जब ये दो प्लेयर्स ने स्टॉक में पूरा का पूरा पैसा इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो हम क्यों पीछे रहे। और मात्र स्टॉक में पब्लिक दोस्तों देखिए कितने परसेंट है, दस परसेंट के आसपास पब्लिक का पैसा है। और जैसे हमेशा आपको मैं कहता हूँ भाई, जिस स्टॉक में पब्लिक दस परसेंट से नीचे हो वो स्टॉक मल्टी बैगर स्टॉक है। तो डेफिनेटली दोस्तों ये एक मल्टी बैगर स्टॉक है। इस स्टॉक में आप पैसा लगा के भूल सकते हो, ये आपका पैसा कहीं जीरो नहीं करेगा, ना आपका पैसा डुबाएगा। डेफिनेटली ये आपका पैसा डबल ट्रिपल चार गुना पाँच गुना दस गुना भी कर सकता है, जस्ट because of this, क्योंकि यहाँ रिटेल कम है और साथ में एफ I I और डी I का पैसा भर भर के लगा हुआ है। ये स्टॉक अगर अभी नहीं चलेगा, ठीक है, एक दो साल के अंदर नहीं चलेगा, लेकिन अगले पाँच साल के अंदर पक्का चलेगा, क्योंकि इसमें किसका पैसा लगा है, इन दो का पैसा लगा है। अगर इन दो का पैसा लगा है तो डेफिनेटली स्टॉक चलेगा। तो भाई इस वीडियो को मैं समाप्त करता हूँ। आशा करता हूँ आपको समझ आ गए होंगे Icici Bank के क्यू फोर के रिजल्ट्स, जिसमें कंपनी ने आउट परफॉर्म किया है। ऑलमोस्ट प्रॉफिट दो सौ साठ परसेंट के आसपास जंप हुआ है और मुझे लगता है पर्सनली ये स्टॉक यहाँ से रॉकेट होने के लिए तैयार है। जिस प्राइस में भी आपको मिल रहा है, अच्छे वैल्यू में मिल रहा है, डेफिनेटली आपको बड़े टारगेट देखने को मिल सकते हैं मंडे को और आने वाले वीक्स में। और साथ में कंपनी बहुत जल्द दो रुपये का शेयर Dividend ऐलान वैसे कर चुकी है, लेकिन डेट अनाउंसमेंट बहुत जल्दी हो जाएगी। तो मिलता हूँ भैया आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye. Video अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लेना और कमेंट कर दो जो भी आपका सुझाव है, ठीक है। चलो बाय बाय।